Hey students, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बीएससी थर्ड ईयर जूलॉजी का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ, लीबीग का न्यूनतमता का नियम या सिद्धांत, Liebig's law of minimum. German जीव रसायनज्ञ Justus von Liebig, Justus von Liebig ने सन 1840 में, जूस्टन वॉन लीबिग ने 1840 में सर्वप्रथम एक महत्वपूर्ण तथ्य प्रस्तुत किया, जिसके अनुसार जीवधारी आवश्यकताओं की पारिस्थितिकीय श्रृंखला इकोलॉजिकल चेन्स में सबसे कमजोर कड़ी द्वारा नियंत्रित हो सकता है। लीबिग ने खनिज पोषकों का पौधों की वृद्धि में संबंध पता लगाया। उनके अनुसार, मतलब उनके द्वारा पौधों की वृद्धि उन पोषक तत्वों, वृद्धि का मतलब ग्रोथ होता है, जो पौधे हैं उनका ग्रोथ, ग्रोथ बढ़ना को कहते हैं, पोषक तत्वों या पदार्थों पर निर्भर करती है। निर्भर करना मतलब उनके जो पोषक तत्व हैं उन पर डिपेंडेंट होना, जो आवश्यकता अनुसार कम से कम मात्रा में उपस्थित होते हैं। इसी को लीबक, लीबिग का न्यूनतमता का सिद्धांत कहते हैं। ब्रिटिश वैज्ञानिक ब्लैकमैन, ब्लैकमैन ने न्यूनतमता के सिद्धांत को दूसरे सीमाकारी कारकों के साथ जोड़ा है। दूसरे कारकों एवं अधिकतमता का सीमाकारी प्रभाव सहनशीलता के नियम में सम्मिलित किए गए। इस प्रकार न्यूनतमता का यह सिद्धांत सीमाकारी कारकों की अवधारणाओं का एक दृष्टिकोण ही दर्शाता है। इन्होंने अध्ययन करके यह बताया कि प्रकाश संश्लेषण की गति चरम तीव्रता से करने वाले कारक की सांद्रता द्वारा नियंत्रित होती है। उदाहरण, पौधों की वृद्धि के संबंध में जल, कार्बन डाइऑक्साइड आदि कारक कितनी ही अधिक मात्रा में क्यों न उपलब्ध हो, उनका पौधों की वृद्धि के लिए उपयोग बोरोन जैसा अल्प कारक पर निर्भर करेगा। जो पौधे हैं उनकी वृद्धि, वृद्धि का मतलब होता है बढ़ना, ग्रोथ करना, ठीक है, के संबंध में जल, कार्बन डाइऑक्साइड कितना भी ज़्यादा हो, लेकिन जो उनका ग्रोथ होना है वो बोरॉन जैसे, जो बोरॉन है उसके जैसे अल्पकारक, अल्प का मतलब होता है थोड़े से, ठीक है, कारक पर निर्भर करेगा जो सदैव अल्प मात्रा में भूमि में पाए जाते हैं, बहुत ही कम मात्रा में जमीन में पाए जाते हैं। लीबिग ने सीमाकारी कारकों का सिद्धांत केवल पौधों के लिए दिया था, किंतु टेलर, टेलर भी एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने इस सिद्धांत को सभी जीवधारियों के लिए विस्तृत कर दिया और इसकी परिभाषा निम्नलिखित तरह से दिया। ठीक है, यह परिभाषा देखते हैं। जीवधारियों की जैविक क्रियाएं उन सारमूल वातावरणीय कारकों से प्रतिबंधित रखती है या रहती है जो न्यूनतम मात्रा में उपलब्ध होते हैं। अब देखेंगे ओडम के अनुसार लीबिग का न्यूनतमता का सिद्धांत केवल उन रासायनिक कारकों तक ही सीमित माना जा, जाना चाहिए जो जीवधारियों की कार्यकी, कार्यकी का, कार्य करने की, काम करने की क्षमता को कहा जाता है, के लिए आवश्यक है। अतः यह वातावरणीय कारकों पर सेलफोर्ड का सहनशीलता का नियम लागू करना चाहिए। हमारा टॉपिक यहीं खत्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर कर बताएं कि अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। Thank you.